नमस्कार साथियों, मैं Seema Gupta आज आप सभी के बीच साहित्यकार समाज में सॉफ्टवेयर निर्माण का कार्य करते हैं विषय पर एक निबंध लेकर आई हूँ और आप सभी को यह बताने वाली हूँ कि किस प्रकार से इस निबंध के माध्यम से आप इस टॉपिक पर बेहतर निबंध लिखने की कला को सीख सकते हैं। तो आइए आपको मैं इस निबंध को पढ़कर बता रही हूँ कि कैसे आप साहित्यकार समाज में सॉफ्टवेयर निर्माण का कार्य करते हैं विषय पर निबंध को लिखेंगे। साथियों, मेरे द्वारा इस निबंध की शुरुआत अपने मुक्तक चंद सपने और कुछ ख्वाहिशें हैं मेरी दुनिया को बदलने की चाहते हैं मेरी। चिंता घुटन बेबसी सबकी दूर कर दूँ, ऐसी चाहत से भरी कोशिशें हैं मेरी। इससे मैं आरंभ की हूँ और तत्काल ही उपरोक्त पंक्तियों के संबंध में बताते हुए इस टॉपिक को आरंभ की हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं। उपरोक्त पंक्तियों के माध्यम से मैं साहित्यकारों को उल्लेखनीय कार्यों को दर्शाने का प्रयास की हूँ कि साहित्यकार निश्चित रूप से समाज में सॉफ्टवेयर निर्माण का कार्य करते हैं। साहित्यकार अपनी रचनाओं के माध्यम से समाज के प्रत्येक क्षेत्रों की उपलब्धियों, चुनौतियों, समस्याओं को बताने के साथ साथ उन्हें दूर कैसे किया जाए उसका प्रयास करते हैं। अर्थात साथियों, प्रथम पैराग्राफ में ही मेरे द्वारा यह बताया गया कि किस प्रकार से साहित्यकार समाज में सॉफ्टवेयर निर्माण के क्रम में सभी पक्षों को समेटे हुए हैं। अर्थात आप देखिए, यहाँ पे मैं लिखी हूँ प्रत्येक क्षेत्र, उपलब्धियों के बारे में, चुनौतियों के बारे में, समस्याओं के बारे में। क्योंकि साथियों, शब्दों की सीमितता के कारण कई ऐसे सेंटेंसेस आपको प्रयोग करने होंगे कि एक सेंटेंस में ही आपके भाव प्रकट हो सके। इस वजह से साथियों, एक मैं सेंटेंस में ही कई भाव को व्यक्त इस लाइन के अंतर्गत की हूँ। अब आते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में। यह कहना अनुचित नहीं होगा कि साहित्यकार मात्र सॉफ्टवेयर निर्माण तक ही सीमित नहीं रहे हैं, बल्कि हार्डवेयर का भी निर्माण करते रहे हैं। प्राचीन, मध्यकालीन, आधुनिक भारत के साहित्यकार। अब आप यहाँ देखिए, पहले पैराग्राफ में ही मैं प्राचीन काल, मध्यकालीन काल और आधुनिक काल को एक साथ समेटी हुई हूँ। अर्थात शब्दों की सीमितता के दृष्टिगत कैसे आप मैक्सिमम भाव को अभिव्यक्त अपने निबंध में करेंगे, इस चीज़ को मैं इस पैराग्राफ के माध्यम से आप सभी को बता रही हूँ और उस क्रम को मैं आगे बढ़ाती हूँ। प्राचीन, मध्यकालीन, आधुनिक भारत के साहित्यकार जिनमें पतंजलि, विशाखदत्त, कालिदास, कौटिल्य, तुलसीदास, अमीर खुसरो, अबुल फजल, सुभद्रा कुमारी चौहान, राजा राममोहन राय, प्रेमचंद, जयशंकर प्रसाद, भारतेंदु हरिश्चंद्र आदि साहित्यकारों ने अपनी रचनाओं के द्वारा भारत की राजनैतिक, आर्थिक, सामाजिक एवं धार्मिक स्थिति के बारे में सुंदर वर्णन किए। अर्थात इस पैराग्राफ में मेरे द्वारा भारत की राजनैतिक, आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक आदि स्थितियों को भी वर्णित किया गया है। अब आते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ। वहीं कई स्वतंत्रता संग्राम सेनानी तथा समाज सेवी साहित्यकारों ने अपनी कृत्य तथा रचनाओं के माध्यम से जनता में जन जागरण का कार्य भी किए। इन विशेषताओं के कारण इन साहित्यकारों ने अनेक देशों के स्वतंत्रता आंदोलन के सफलता में अहम भूमिका निभाई। साथियों, आप अवगत हैं कि प्राचीन भारत के इतिहास में हो या मध्यकालीन भारत के इतिहास में हो या स्वतंत्रता संग्राम सेनानी हो, जिन्होंने बहुत ऐसे स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं जो कि अपने साहित्य लेखनी के माध्यम से समाज को एक नई दिशा देने का प्रयास किए हैं। वहीं तात्कालिक समाज के जो साहित्यकार थे, वर्तमान अर्थात तात्कालिक समाज की विभिन्न विकृतियों को बताएँ और यह बताने का प्रयास किए कि हम इस समस्या से कैसे निजात प्राप्त कर सकते हैं। इस प्रकार से साथियों, साहित्यकार ने महत्वपूर्ण भूमिका को निर्वहन किए हैं। साहित्यकारों ने सदैव ही अपनी लेखनी के माध्यम से तात्कालिक समाज के समावेशी चित्रण को प्रस्तुत करने के प्रयास किए हैं। साहित्यकारों की लेखनी से ही हमें ज्ञात होता है कि समाज में किस प्रकार से जाति, वर्ण, लिंग, भाषा की संरचना है। साहित्यकार की लेखनी से ही हमें राष्ट्र निर्माण की चुनौतियों, गरीबी, बेरोजगारी, भुखमरी, आश्रय भाव, हिंसा, लिंग भेद, पर्यावरण प्रदूषण, जातिवाद, क्षेत्रवाद, भाषावाद आदि का ज्ञान होता है। <clears throat> साहित्यकार समय समय पर समाज की आर्थिक उपलब्धियों तथा चुनौतियों से हमें अवगत कराते हैं कि किस प्रकार से सकल घरेलू उत्पाद का संतुलन तथा राष्ट्रीय आय का संतुलन देश के विकास के लिए जरूरी है। साथियों, आप देखेंगे कि इस पैराग्राफ के माध्यम से मैं इस निबंध में आर्थिक पक्ष को वर्णित की हूँ, जिसमें जीडीपी और आपके राष्ट्रीय आय आदि के संतुलन के संबंध में बताने के साथ साहित्यकारों की भूमिका को यहाँ पर मैं बताई। वहीं नेक्स्ट पैराग्राफ में विदेश नीति के संबंध में आप देखेंगे, साहित्यकार अपने इस सॉफ्टवेयर निर्माण के क्रम में विदेश नीति की सफलता के अनेक गुण से भी हमें परिचित कराते हैं। भारत के कौटिल्य तथा इटली के मैकियावेली राज्य की सफलता के लिए राज्य संबंधी विचार, राजत्व सिद्धांत, विदेश नीति आदि पर विचार व्यक्त कर राज्य व्यवस्था की सफलता का गुण सिखाए। वहीं साहित्यकारों ने, विशेषकर मध्यकालीन साहित्यकारों ने राजत्व सिद्धांत प्रस्तुत कर क्रांतियों को रोकने का अहम प्रयास किए हैं। यह कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा कि साहित्यकारों ने समाज के समस्त सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, सांस्कृतिक, प्रशासनिक सभी पहलुओं पर बखूबी रूप से सॉफ्टवेयर निर्माण का कार्य किए हैं। हर्ष की बात है कि भारत सरकार, अब आपको मैं यहाँ पे ले जाऊँगी, भारत सरकार और राज्य सरकार द्वारा जो हर टॉपिक से रिलेटेड उल्लेखनीय कार्य किया जाता है उसके संबंध में मैं आपको इस पैराग्राफ के माध्यम से बताऊँगी। मैं आप सभी को बता चुकी हूँ कि आप कोई भी निबंध लिखेंगे अवश्य ही अपने टॉपिक से रिलेटेड भारत सरकार, राज्य सरकार द्वारा चलाई जा रही कल्याणकारी योजनाओं को ज़रूर यहाँ पे वर्णित करेंगे, ताकि एग्जामिनर यह जान सके कि आप भारत सरकार की योजनाओं से अवगत हैं, ठीक है। इसी प्रकार से इस टॉपिक में मैं उन तमाम संस्थाओं के बारे में बताई हूँ जो कि भारत सरकार और राज्य सरकार के द्वारा चलाए जा रहे हैं और अन्य लोगों के द्वारा। तो आप यहाँ देखेंगे कि हर्ष की बात है कि भारत सरकार तथा राज्य सरकार एवं कई निजी संस्थाएँ जैसे भारतीय साहित्य अकादमी, उर्दू सॉरी उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान, केंद्रीय हिंदी संस्थान, उर्दू अकादमी, राज्य कर्मचारी साहित्य संस्था, उत्तर प्रदेश अविरल सेवा संस्थान, अखिल भारतीय साहित्य परिषद आज साहित्य को और भी नई ऊंचाइयों पर पहुँचाने का कार्य कर रहे हैं। अनेक सरकारी साहित्यिक संस्थान साहित्यकारों को प्रोत्साहित करने के लिए समय समय पर अनेक पुस्तकों को पुरस्कृत भी कर रही हैं। दूसरी तरफ़ काव्य गोष्ठियों के माध्यम से समाज को जोड़ने तथा राष्ट्र निर्माण का कार्य भी कर रही हैं। बावजूद अभी भी कुछ कमियाँ प्रतीत होती हैं। तो इस प्रकार से आप देखिए कि भारत सरकार, राज्य सरकार को इस पैराग्राफ के अंतर्गत मैं लाते हुए जो वर्तमान चुनौतियाँ उसको भी मैं बताऊँगी और प्लस उसको कैसे दूर किया जाए इसके संबंध में भी मैं आपको इसमें टिप्स सिखा रही हूँ। बावजूद अभी भी कुछ कमियाँ प्रतीत होती हैं जिन्हें समय के साथ दूर किया जाना ज़रूरी है। जैसे साहित्यकारों को निष्पक्ष भाव से अपने कलम को चलाना ज़रूरी है। साहित्यकार न सिर्फ़ गुणगान को ही महत्व दे, बल्कि वास्तविक धरातल पर विद्यमान चुनौतियों पर भी ज़्यादा ज़्यादा ज़ोर दे। साहित्यकारों को अपनी परिभाषा में भी बदलाव की ज़रूरत है, क्योंकि वर्तमान साहित्यकार इक्कीसवीं सदी में सॉफ्टवेयर का निर्माण अपनी लेखनी से कर रहे हैं। अतः आत्मनिर्भर भारत की संकल्पना के साकार तथा इक्कीसवीं सदी भारत की सदी स्थापना के लिए साहित्यकारों को भी एक कदम अपना आगे बढ़ाना होगा और सॉफ्टवेयर के साथ साथ हार्डवेयर निर्माण में भी सहभागिता देनी होगी। निश्चित रूप से साहित्यकारों की उक्त सहभागिता सुख समृद्धि एवं विकास के पूर्ण नए भारत के निर्माण में वरदान का कार्य करेंगे, बल्कि भारतीय विरासत को भी सतत वहनीय बनाने के लिए कार्य करेंगे। इस प्रकार से साथियों, आप देखिए कि चुनौतियों को बताते हुए मैं कैसे समाधान की और चंद दो लाइनों के माध्यम से मैं इस निबंध को संपन्न की हूँ। चलो एक बीड़ा उठाए साहित्य को नई दिशा देने को, चलो एक नई जोश भरे भारत को आगे बढ़ाने को। तो साथियों, आपने देखा कि कैसे कुछ चंद सपने, कुछ ख्वाहिशें हैं मेरी, दुनिया को बदलने की चाहते हैं मेरी। मुक्तक से मैं इस निबंध को आरंभ की और उन तमाम पक्षों को बताते हुए कुछ मोटिवेशनल और एक उम्मीद भरे विकास के पल से मैं इस निबंध को संपन्न की। तो साथियों, यदि आप कोई भी निबंध लिख रहे हैं तो निश्चित रूप से आप उस निबंध से संबंधित सभी पक्षों को ज़रूर लिखेंगे। मेरे द्वारा आप सभी को अवगत कराया गया कि आप अवश्य ही निबंध की जब शुरुआत करेंगे तो करंट के पहलुओं से भी आप अवगत कराएँगे। चूँकि इस समय अनेक साहित्यिक संस्थाएँ काव्य गोष्ठियाँ आदि के माध्यम से और समाचार पत्रों के माध्यम से तथा अन्य सोशल मीडिया के माध्यम से एक जनजागरण का कार्य कर रहे हैं, तो उसके संबंध में भी मैं कुछ चंद लाइनों के माध्यम से इस निबंध में उसको जोड़ी हूँ। साथ में भारत सरकार और राज्य सरकार की वे संस्थाओं के बारे में मैं इस इस निबंध में लिखी हूँ, जिसके माध्यम से साहित्य जगत को एक नई उड़ान मिल रही है। इसके अतिरिक्त जो चुनौतियाँ हैं उसको दूर करने के उपाय क्या हैं, इसके बारे में मैं बताई और किस प्रकार से प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक काल में साहित्यिक प्रगति हुई, कैसे साहित्यकारों ने उस दौर में भी अपने कर्तव्यों का निर्वहन किए, इसके संबंध में मैं इस निबंध के माध्यम से अवगत कराई। साथियों, आप अवश्य ही निरंतर निबंध को लिखने का कार्य यदि करेंगे तो निश्चित रूप से साथियों, सीमित शब्दों में भी आप एक बेहतर निबंध अवश्य ही लिखने का कार्य करेंगे। और मुझे पूर्ण भरोसा है साथियों आप सभी की योग्यता पर, क्योंकि आप ही वह युवा हैं जिनके भीतर वे तमाम योग्यताएँ विद्यमान हैं, जिनका आप सदुपयोग कर निश्चित रूप से न सिर्फ अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे, अपने सपने को साकार करेंगे, बल्कि देश के समावेशी विकास में भी अत्यंत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएँगे। साथियों, इसी आशा विश्वास के साथ मैं Seema Gupta आज विदा लेती हूँ कि निश्चित रूप से आप इस निबंध को एक बार पुनः लिखने का प्रयास करेंगे अपने शब्दों में, अपने भावों में, अपने सोच में, और लिखने के बाद आप अवश्य ही नया पहल at the rate Gmail dot com पर अवश्य उपलब्ध कराएँगे। मैं आप सभी को अवश्य ही आप सबके निबंध के संबंध में जो भी प्रतिक्रिया होंगी वो अवश्य उपलब्ध कराऊँगी। इसी आशा संदेश के साथ मैं विदा लेती हूँ कि निश्चित रूप से आप अपने लक्ष्य में सफल होंगे। नमस्कार।